क़यामत के दिन हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम किस जगह से सूर फूकेंगे? आपके ऑप्शन ए बैतुल मुक़द्दस से, बी यमन के पहाड़ से, सी दोज़ख से, डी जन्नत से। और आपका वक्त शुरू होता अब। सही जवाब है ए बैतुल मुक़द्दस से। बैतुल मुक़द्दस की एक चट्टान पर खड़े होकर सूर फूकेंगे। हज़रत मलकुल मौत के साथ कितने फरिश्ते होते हैं? आपके ऑप्शन ए 7, बी 14, सी 21, डी 16। और आपका वक्त शुरू होता अब। सही जवाब है बी 14। 14 फरिश्ते होते हैं, 7 रहमत के और 7 अजाब के, और कुछ के नज़दीक 500 होते हैं। क्या हज़रत मलकुल मौत सिर्फ इंसानों की रूह कब्ज़ करते हैं या हर जानदार की? आपके ऑप्शन ए किसी की रूह कब्ज़ नहीं करते, बी सिर्फ जिनों की रूह कब्ज़ करते हैं, सी जानवरों की रूह कब्ज़ करते हैं, डी सिर्फ इंसानों की रूह कब्ज़ करते हैं। और आपका वक्त शुरू होता अब। सही जवाब है डी सिर्फ इंसानों की रूह कब्ज़ करते हैं। हकीकत तो खुदा जानता है, अलबत्ता हदीस शरीफ में है कि जानवरों और कीड़े मकोड़े की रूह तस्बीह में है। जब उनकी तस्बीह ख़त्म हो जाती है तो उन पर मौत तारी हो जाती है। उनकी मौत मलकुल मौत के कब्ज़े में नहीं है, यानी अल्लाह ताला उन जानवरों की ज़िंदगी बिला वास्ता मलकुल मौत ख़त्म कर देता है। बाद रिवायत में है कि मलकुल मौत सिर्फ इंसानों की रूह कब्ज़ करते हैं, बाकी एक फरिश्ता जिन्नात की और एक फरिश्ता शैतानों की और एक फरिश्ता चरिंदे, परिंदे, दरिंदे, मछली, कीड़े मकोड़े की रूह कब्ज़ करने पर मुकर्रर है। बाज़ रिवायत में है कि मलकुल मौत हर जानदार यानी इंसान और जिन और तमाम जानवरों की रूह कब्ज़ करते हैं। वो कौन से Nabi हैं जिनके दो नाम रखे गए? आपके ऑप्शन ए हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, बी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। और आपका वक्त शुरू होता अब। सही जवाब है ए हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हमारे Nabi का नाम मोहम्मद और अहमद, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम ईसा मसीह रखा गया। अरब में कितने Nabi भेजे गए? आपके ऑप्शन ए 5 Nabi भेजे गए, बी 4 Nabi भेजे गए, सी 7 Nabi भेजे गए, डी 1 Nabi भेजे गए। और आपका वक्त शुरू होता अब।
सही जवाब है ए, 5 Nabi भेजे गए। नंबर 1 हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, नंबर 2 हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, नंबर 3 हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, नंबर 4 हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम, नंबर 5 हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। कितने Nabi ज़िंदा हैं और जिनको अभी मौत नहीं आई? आपके ऑप्शन ए 7 Nabi ज़िंदा हैं, बी 2 Nabi ज़िंदा हैं, सी 4 Nabi ज़िंदा हैं, डी 6 Nabi ज़िंदा है। और आपको वक्त शुरू अब। सही जवाब है सी, 4 Nabi जिंदा है। नंबर 1 हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, नंबर 2 हज़रत ईशा अलैहिस्सलाम, ये दोनों आसमान पर हैं। फिर हज़रत खिज्र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम, ये दोनों ज़मीन पर हैं। नाज़रीन, अब वक्त आ गया, तैयार हो जाइए। मुझे आप तमाम लोगों से इस सवाल का सही जवाब comment बॉक्स में चाहिए। आप लोग इस सवाल का सही जवाब comment में देकर जाना, मैं आप तमाम लोगों की comment चेक करूंगी। सूर फूकने के बाद सबसे पहले कब्र से कौन निकलेंगे? आपके ऑप्शन ए हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, बी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, सी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, डी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। और नाज़रीन, इसका सही जवाब मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगी, बल्कि इसका सही जवाब आप लोग मुझे comment करके बताएं। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नाज़रीन, हमें Instagram पर भी फॉलो करें, हम अच्छे अच्छे पोस्ट डालते रहते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है।